हेलो गाइस, आज हम प्याज बनाएँगे बिना सिरके के और इसका टेस्ट बहुत ही टेंगी और tasty है। तो आइए शुरू करते हैं। हमने प्याज ले लिए हैं, इस तरह से हमने काटे हैं। इसे एक प्लेट में हम डालकर इसे इसके छल्ले निकालेंगे और जो वेस्ट है वो हम इसे इसमें निकाल देंगे। इस तरह से सभी प्याज को ओपन कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा इनिंग है वो निकाल देंगे। तो ये गाइस इतनी बढ़िया बनती है और झटपट ही आप इसे खा सकते हो। इसके लिए कोई वेट नहीं करने की ज़रूरत और ये इंस्टेंट रेडी हो जाएगा पाँच मिनट में। रियली गाइस, कई बार क्या होता है, कई लोग sirka लाइक नहीं करते, कईयों को हेल्थ के कारण अवॉइड करते हैं, तो उनके लिए ये उनके लिए तो ये रेसिपी काफ़ी ख़ास है क्योंकि ये सिरके वाली प्याज तो सभी को पसंद होती है। हमने नींबू जूस डाले हैं इसमें, एक चम्मच में आधा चम्मच इसमें नमक डालूँगी और एक चम्मच में इसमें चीनी का डालूँगी। इसे अच्छे से करेंगे मिक्स हम। प्याज मैंने लाल प्याज लिए क्योंकि मेरे घर में लाल ही अभी इस टाइम में थी। इसके लिए कुछ खास नहीं है कि आप लाल ही यूज़ करें, जो भी आपके घर में हो आप वो ही ट्राई करो। और जितना मैंने नींबू का जूस लिया था उतना ही मैंने इसमें पानी ऐड किया है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे हम। इसमें चुकंदर डाली मैंने। इसे फेंकने की कोई ज़रूरत नहीं गाइस, ये खाने में बहुत बढ़िया होती है, हेल्थी होती है और ब्लड की जो कमी होती है वो पूरा करती है। तो इसे भी आप salad में ज़रूर नाल ज़रूर खाएँ और इसे प्याज इस तरह से आप डालें और इसे अच्छे से करेंगे हम मिक्स। थोड़ा सा मैंने इसमें चीनी डाली है। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे गाइस। इसका जो रेड कलर है ना चुकंदर का, वो इस प्याज के ऊपर और भी इसे प्याज को रेड कर देगा। तो गाइस मैंने आपको बताया कि इसके लिए रेड प्याज की कोई आवश्यकता नहीं है, जो आपके घर में हो आप वही लीजिए। मेरे घर में यही थे तो मैंने यही ट्राई की है, तो आप जो भी हो आप वही ट्राई करें। और गाइस देखिए प्याज बहुत बढ़िया बन चुका है। आप दो से चार पाँच मिनट में तो बिल्कुल ही रेडी हो जाएँगे। ये देखिए, ये सिर्फ इसके ऊपर इस तरह से डालें, सभी प्याज रेड हो जाएँगी। खाने में बहुत बढ़िया लगते हैं और हेल्थी भी हैं। कई लोग sirka अवॉइड करते हैं तो उनके लिए तो काफ़ी हेल्थी है ये। इसे हरी मिर्च और नींबू से हम करेंगे गार्निश।
इस तरह से इसे और भी tasty बनाने के लिए इसलिए इस तरह से इस पर सिर्फ़ डालेंगे नमक और चीनी और चुकंदर के जूस का। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल में हर वीडियो इजी है तो प्लीज़ चेक।